प्यारे बच्चों, हमने अपने पांचवें पाठ के अभ्यास प्रश्नों को किया है। हमने वर्ण विच्छेदन भी किया है, उसके बाद हमने विला विलोम शब्दों को भी किया है, जैसे धनी का निर्धन, आज्ञा का अवज्ञा, चिंता का निश्चिंत, परिश्रम का आलसी, उदास का प्रसन्न, युवा का वृद्ध। और हमने सर्वनाम को पहचाना है तथा पाठ में यह सर्वनाम किसके लिए आया है इसको भी हम आज करेंगे। तो आज बच्चों हम अपना चौथा प्रश्न करेंगे। इसमें हमें सर्वनाम पहचानना है तथा पाठ में यह सर्वनाम किसके लिए प्रयोग किया गया है ये भी लिखना है। तो शुरू करते हैं अपना चौथा प्रश्न। इन वाक्यों में सर्वनाम शब्दों के नीचे रेखा खींचो और लिखो कि पाठ में ये किनके लिए प्रयोग किए गए हैं। तो सबसे पहले हमें सर्वनाम को पहचानना है, उसके नीचे रेखा खींचनी है और खाली स्थान में बताना है कि पाठ में वह सर्वनाम किसके लिए प्रयोग किया गया है। तो हमारा पहला वाक्य है, वह अब बूढ़ा हो गया था। वह अब बूढ़ा हो गया था। तो वह वह है बच्चों सर्वनाम। हम लोग एक बार दोहरा लेते हैं सर्वनाम की परिभाषा क्या होती है। संज्ञा के स्थान पर जो शब्द प्रयोग किए जाते हैं वे सर्वनाम कहलाते हैं, हम जानते हैं। तो यहाँ पे और सर्वनाम क्या होता है? ठीक कहा, संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते हैं। संज्ञा में व्यक्ति, वस्तु, स्थान या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। तो वह है, वह सर्वनाम है, वह बूढ़ा हो गया था। तो इस पाठ में हमने बच्चों देखा वह व्यापारी के लिए प्रयोग में आया है। किसके लिए? व्यापारी में। तो पहले हम इसके नीचे रेखा खींचेंगे और फिर लिखेंगे कि यह व्यापारी के लिए प्रयोग में आया है। तो वह सर्वनाम हो गया और प्रयोग में आया था व्यापारी के लिए। हम लोग लिखेंगे व्यापारी।
व्यापारी। उसी तरह दूसरा है, पिता ने कहा जाओ इसे कुएं में फेंक दो। पिता ने कहा जाओ इसे कुएं में फेंक दो। तो इसे, तो बच्चों यहाँ सर्वनाम है इसे। सर्वनाम क्या है? इसे। तो हम इसे रेखांकित करते हैं, नीचे रेखा खींच दिया और ये इसे अशर्फी के लिए कहा गया है। यह वही अशर्फी है जिसे व्यापारी के पुत्र ने अपनी माँ से मांगकर व्यापारी को दिया था। तो इसे अशर्फी के लिए है, तो हम लिखते हैं अशर्फी। आप जानते ही अशर्फी क्या होती है? सोने का सिक्का। तो हम लोग लिखते हैं अशर्फी। तो इसे हमने अशर्फी के लिए प्रयोग किया है। इसे सर्वनाम है और हमने इसे अशर्फी के लिए प्रयोग किया है। अब अगले वाक्य पे चलते हैं। दोनों ने इसे समझाया। दोनों ने इसे समझाया। दोनों ने इसे समझाया। तो इसमें सर्वनाम बच्चों, सर्वनाम है दोनों ने उसे समझाया, उसे, उसे सर्वनाम है। तो ये दोनों ने उसे समझाया। तो ये था, ये पाठ में कहाँ आया है? जब व्यापारी का पुत्र अशर्फी या कुछ धन मांगने के लिए किसके पास गया था? पहले अपने माँ के पास गया था, फिर अपनी बहन के पास गया था। लेकिन व्यापारी ने क्या कहा? उसने अगले दिन दोनों को मना कर दिया कि आप लोग मेरे पुत्र को की मदद नहीं करेंगे, उसको मैंने काम दे रखा है कि उसे धन कमा के लाना है। तो फिर फिर भी क्या है, पुत्र को उम्मीद थी कि माँ और बहन मेरी मदद करेंगे और मुझे पैसे देंगे।
और वह दोनों के पास गया तो दोनों ने मना कर दिया और दोनों ने उसे क्या समझाया कि जाओ, आपको कुछ कमा के लाना है, हम लोग आपकी मदद नहीं कर सकते। ठीक है, तो इसमें ये पाठ में कहाँ से था? जब दोनों माँ बहन ने व्यापारी के पुत्र को समझाया कि वह जाके कुछ काम करे, वह जाके कुछ काम करे, तो उसे उसे यहाँ पे व्यापारी के पुत्र के लिए प्रयोग किया गया है। उसे सर्वनाम है और यह व्यापारी के पुत्र के लिए प्रयोग किया गया है। हम आगे जगह में लिख देंगे व्यापारी का पुत्र। किसके लिए प्रयोग किया गया है? व्यापारी का पुत्र के लिए। तो लिखते हैं, हाँ तो बच्चों पहले हमने रेखा खींची उसे नीचे, और ये किसके लिए था? व्यापारी के पुत्र के लिए। तो उसे सर्वनाम है, उसे सर्वनाम कहेंगे हम, और यह किसके लिए प्रयोग में आया है? व्यापारी के पुत्र के लिए। तो सर्वनाम क्या है? उसे, और इसका प्रयोग व्यापारी के पुत्र के लिए ही किया गया है। तो हम रेखांकित करेंगे उसे और सामने लिखेंगे व्यापारी के पुत्र के लिए। आगे चलते हैं। सेठ के घर तक पहुँचते पहुँचते उसके पाँव कांपने लगे। सेठ के घर पहुँचते पहुँचते उसके पाँव कांपने लगे। तो हमने देखा यहाँ सर्वनाम है उसके। यहाँ क्या है बच्चों सर्वनाम? उसके।
उसके सर्वनाम है और यह किसके लिए प्रयोग किया गया है? हमने देखा था कि जब व्यापारी के पुत्र ने बाज़ार जाकर कुछ कमाने का प्रयास किया तो उसे एक सेठ जी मिले। सेठ जी ने शर्त रखी कि अगर वे उसका सामान उसके घर तक पहुंचा देंगे तो उसके बदले में वे उसे चवन्नी देंगे। और व्यापारी के पुत्र ने ये बात स्वीकार कर ली और सेठ जी का सामान सेठ जी के घर तक पहुंचा दिया। लेकिन पहुंचते पहुंचते उसके पांव कांपने लगे। तो उसके यहाँ पे व्यापारी के पुत्र के लिए ही प्रयोग किया गया है। तो बच्चों, उसके यहाँ पे व्यापारी के पुत्र के लिए ही प्रयोग किया गया है। तो हम लिखेंगे व्यापारी के पुत्र। उसके सर्वनाम है और किसके लिए प्रयोग किया गया है? व्यापारी के पुत्र के लिए। और हम ये बताया ही गया है संज्ञा की जगह पे जो शब्द प्रयोग किए जाते हैं उन्हें सर्वनाम कहते हैं। सर्वनाम क्या होता है? परिभाषा, संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते हैं। ये थी हमारी सर्वनाम की परिभाषा। संज्ञा के स्थान पर आए शब्द या प्रयोग किए गए शब्दों को सर्वनाम कहते हैं। अब हम अपने पांचवें प्रश्न पे चलते हैं बच्चों। हमारा पांचवा प्रश्न है, उदाहरण के अनुसार वाक्य बदल कर लिखो। हमें कैसे करना है? जो उदाहरण दे रखा है उसके अनुसार वाक्यों को बदल कर लिखना है। उदाहरण क्या दिया है? जाओ कुछ कमा कर लाओ तभी तुम्हें रात का भोजन मिलेगा। दूसरा वाक्य भी पढ़ते हैं, जाओ कुछ कमा कर लाओ वरना रात का भोजन नहीं मिलेगा।
तो हमने देखा कि दूसरे वाक्य में वरना लगा के वाक्य में बदलाव किया गया है। क्या लगाया गया बच्चों? तभी के स्थान पे वरना लगाया गया है, तभी के स्थान पर वरना लगाया गया है। और हमने देखा है नहीं का भी प्रयोग किया गया है। जाओ कुछ कमा कर लाओ वरना रात का भोजन नहीं मिलेगा। तो हमने ये देखा कि नहीं का भी प्रयोग किया गया। जब हम वरना लगाते हैं, जब हम वरना लगाते हैं किसी वाक्य में तो उसका क्या परिणाम होगा वह भी लिखा जाता है। तो हमने क्या सीखा? हमने देखा कि अगर हम किसी वाक्य में वरना लगा रहे हैं तो साथ में परिणाम भी लिखना पड़ता है। और जब हम तभी का प्रयोग करते हैं तो हमें परिणाम नहीं लिखते हैं। तो इसमें ध्यान से देखो, जाओ कुछ कमा कर लाओ तभी तुम्हें रात का भोजन मिलेगा। दूसरा है, जाओ तुम कमा कर लाओ वरना रात का भोजन नहीं मिलेगा। तो वरना चेतावनी देने के लिए प्रयोग किया जाता है और चेतावनी के साथ उसका क्या परिणाम होगा वह भी साफ-साफ बता दिया जाता है। और जब हम तभी का प्रयोग करते हैं तो केवल कारण बताते हैं और ये चेतावनी देने के लिए नहीं होता। तो वरना जब भी लिखा जाता है तो यह चेतावनी देने के लिए दिया जाता है और हम साथ में उसका परिणाम भी सीधा बता दिया जाता है। तो दूसरे पहले वाक्य में क्या था, इसके अंदर भी यही बात कही गई है, लेकिन इसमें सावधान नहीं किया गया है, चेतावनी नहीं दी गई है। इसमें सीधा बताया गया है कि आप कुछ कमा कर लाओ तो आपको रात का भोजन मिलेगा। लेकिन दूसरे वाले में क्या है, इसमें चेतावनी और सावधान किया गया है कि आपको कमा के लाना है वरना रात का भोजन नहीं मिलेगा। तो दूसरे वाक्य में हमें चेतावनी या सावधानी समझ आ रही है? तो अब हम क्या करेंगे, दिए गए उदाहरण में हमें पूरा वाक्य लिखना है और वरना लगाना है। ये सभी वाक्य हम चेतावनी के तौर पे प्रयोग करते हैं। अपने रोज़मर्रा की ज़िंदगी में, डे टू डे लाइफ में हम लोग क्या करते हैं, जब वरना लगाते हैं तो वह चेतावनी के लिए ही प्रयोग किया जाता है। ठीक है, तो ये था हमारा वरना का प्रयोग। फिर से इसको देख लेते हैं, फिर आपको फिर समझ आ जाएगा। जाओ कुछ कमा कर लाओ तभी तुम्हें रात का भोजन मिलेगा। इसमें तभी का प्रयोग किया गया है और इसमें परिणाम सकारात्मक तरीके से बताया गया है। जब हम तभी का प्रयोग करते हैं तो इसका परिणाम सकारात्मक तरीके से बताया जाता है, लेकिन जब वरना का प्रयोग करते हैं तो ये चेतावनी या सावधानी के लिए कहा जाता है और उसका परिणाम नहीं के तौर पे या नकारात्मक तरीके से बताया जाता है। ठीक है, ये है हमारा तभी और वरना का प्रयोग। तो अब हम नीचे लिखे गए वाक्यों को वरना लगाकर फिर से बदल करके पूरा वाक्य लिखेंगे। तो पहला हमारा है, पहला वाक्य, पढ़ने में मन लगाओ तभी परीक्षा में उत्तीर्ण हो सकोगे। पढ़ने में मन लगाओ तभी परीक्षा में उत्तीर्ण उत्तीर्ण हो सकोगे। उत्तीर्ण का मतलब होता है पास हो जाना। आम भाषा में हम लोग क्या कहते हैं, उत्तीर्ण का क्या अर्थ होता है, सफल हो जाना, पास हो जाना। तो अब हम इसमें तभी के स्थान पर वरना लिखेंगे और हम वाक्य को कैसे करेंगे ज़रा देख लेते हैं बच्चों। हाँ, तो पहला है पढ़ने में मन लगाओ वरना, तो हम तभी नहीं लिखेंगे, तभी के स्थान पे क्या करेंगे, वरना। क्या लिखेंगे, वरना।
तभी के स्थान पर लिखेंगे वरना परीक्षा में उत्तीर्ण नहीं हो सकोगे। उत्तीर्ण के बाद में नहीं हो सकोगे लिखना पड़ेगा। पढ़ने में मन लगाओ वरना परीक्षा में उत्तीर्ण नहीं हो सकोगे। तो हम तक तभी के जगह पे लिखेंगे वरना और उत्तीर्ण के बाद लिखेंगे उत्तीर्ण नहीं हो सकोगे। उत्तीर्ण के बाद में लिखेंगे नहीं हो सकोगे। एक बार फिर से इसको देख लेते हैं। इस वाक्य को आपको कैसे लिखना है। आप लिखेंगे पढ़ने में मन लगाओ वरना परीक्षा में उत्तीर्ण नहीं हो सकोगे। तो ये चेतावनी वाला है पहला वाला। तो आपको ये पूरा वाक्य लिखना है। पढ़ने में मन लगाओ वरना परीक्षा में उत्तीर्ण नहीं हो सकोगे। तो बहुत सरल है। अब हम अपने दूसरे वाक्य पे चलते हैं। हमारा दूसरा वाक्य है, बिना डरे आगे बढ़ते जाओ तभी मंजिल तक पहुँच सकते हो। बिना डरे आगे बढ़ते जाओ तभी मंजिल तक पहुँच सकते हो। तो हम लोग क्या करेंगे, इसमें क्या करेंगे, तभी के स्थान पे हमें, हम जानते हैं तभी के स्थान पे वरना लिखेंगे और पहुँच के बाद नहीं लिखेंगे। ऊपर वरना, चेतावनी वाला वरना, तभी मंजिल तक पहुँच, बिना डरे आगे बढ़ते जाओ वरना मंजिल तक पहुँच नहीं सकते हो।
तो ये है बच्चों हमारा ख, बिना डरे आगे बढ़ते जाओ वरना मंजिल तक नहीं पहुंच सकते हो। तो हमने वरना का प्रयोग किया किसकी जगह पे? तभी के स्थान पर। तभी के स्थान पे हमने वरना का प्रयोग किया और हमने चेतावनी देने के लिए मंजिल तक नहीं पहुंच सकते हो भी लिखा। एक बार फिर से इसको पूरा पढ़ लेते हैं। पहले मैं प्रश्न पढ़ता हूँ, वाक्य, उसके बाद इसका उत्तर बताता हूँ। बिना डरे आगे बढ़ते जाओ तभी मंजिल तक पहुँच सकते हो। बिना डरे आगे बढ़ते जाओ तभी मंजिल तक पहुँच सकते हो। इसके जगह हम जब वरना लगाएंगे तो क्या हो जाएगा? बिना डरे आगे बढ़ते जाओ वरना मंजिल तक पहुंच नहीं सकते हो। बिना डरे आगे बढ़ते जाओ वरना मंजिल तक पहुंच नहीं सकते हो। बिना डरे आगे बढ़ते जाओ वरना मंजिल तक नहीं पहुंच सकते हो। तो बच्चों ये था हमारा दूसरा वाक्य। आगे चलते हैं। मेरी बात मानो तभी यह काम कर पाओगे। प्रश्न क्या है? मेरी बात मानो तभी यह काम कर पाओगे। तो अब इसमें भी के स्थान पे वरना का प्रयोग करना है। मेरी बात मानो तभी के स्थान पे हम क्या करेंगे? वरना का प्रयोग करेंगे। तभी वरना यह काम कर नहीं पाओगे। तो इसमें आखिरी में हम लोग नहीं लगाते हैं। तो इसमें हमने क्या देखा बच्चों? तभी के स्थान पे वरना। हाँ तो बच्चों ग है, मेरी बात मानो तभी यह काम कर पाओगे। मेरी बात मानो तभी यह काम कर पाओगे। तो तभी के स्थान पे हम लोग वरना लगाएंगे। तो क्या लिखेंगे? मेरी बात मानो वरना यह काम कर नहीं पाओगे। मेरी बात मानो वरना यह काम कर नहीं पाओगे। तो हम लिखते हैं इसी को। तो इसमें हमने क्या देखा? तभी के स्थान पे वरना लिखेंगे और कर के बाद में नहीं जुड़ेगा। तो एक बार लिख के देखते हैं। मेरी बात मानो तभी के स्थान पे हम लिखेंगे वरना यह काम कर नहीं पाओगे। उसके बाद हम लिखेंगे नहीं पाओगे। फिर से एक बार देख लेते हैं। प्रश्न है, मेरी बात मानो तभी यह काम कर पाओगे। मेरी बात मानो तभी यह काम कर पाओगे। हम इसमें वरना, तभी को हम वरना से बदल देंगे। वरना हम जानते हैं, वरना चेतावनी देने के लिए, सावधान करने के लिए या चेतावनी देने के लिए हम प्रयोग करते हैं। मेरी बात मानो वरना यह काम कर नहीं पाओगे। मेरी बात मानो वरना यह काम कर नहीं पाओगे। तो ये था हमारा ग। अगला है, जल्दी जल्दी चलो तभी गाड़ी पकड़ सकोगे। अगला क्या है बच्चों? जल्दी जल्दी चलो तभी गाड़ी पकड़ सकोगे। तो हम तभी को वरना से बदल देंगे और नहीं कहाँ लगाएंगे? पकड़ के बाद में। तो प्रश्न है, पहले एक बार प्रश्न पढ़ते हैं फिर मैं उसका उत्तर बताता हूँ। प्रश्न में तभी लगा है और उत्तर जो है हम तभी को वरना से बदल देंगे और नहीं का प्रयोग करते हैं। आपको पता है जब हम वरना लगाते हैं तो चेतावनी देने के लिए नहीं का प्रयोग किया जाता है। तो हमारा घ है, जल्दी जल्दी चलो तभी गाड़ी पकड़ पाओगे। जल्दी जल्दी चलो तभी गाड़ी पकड़ पाओगे। अब हम इसके जगह तभी के जगह वरना लगाते हैं। जल्दी जल्दी चलो वरना गाड़ी पकड़ नहीं पाओगे। जल्दी जल्दी चलो वरना गाड़ी पकड़ नहीं पाओगे। तो हमने क्या देखा, हमने तभी के बाद में तभी के बाद में हमने तभी के स्थान पे वरना प्रयोग किया, वरना और पकड़ के बाद में नहीं। जल्दी जल्दी चलो वरना गाड़ी पकड़ नहीं पाओगे। जल्दी जल्दी चलो वरना गाड़ी पकड़ नहीं पाओगे।
तो बच्चों, हमने पांचवें प्रश्न में क्या देखा? हमने उदाहरण के अनुसार वाक्य बदल कर लिखा था। तो पहले वाक्य में क्या था? तभी। हमने तभी को वरना में बदल दिया। ये हम वरना में जब भी किसी वाक्य को बदलते हैं चेतावनी देने के लिए, सावधान करने के लिए, तो सीधा उसका परिणाम भी बता देते हैं। जैसे पहले उदाहरण में ही लिखा हुआ है, जाओ कुछ कमा कर लाओ तभी तुम्हें रात का भोजन मिलेगा। तो इसमें तभी के जगह पे हमने वरना प्रयोग किया है, जाओ कुछ कमा कर लाओ वरना रात का भोजन नहीं मिलेगा। तो वाक्य नकारात्मक हो जाता है जब हम वरना लगाते हैं, क्योंकि हमें चेतावनी देनी होती है, सावधान करना होता है, उसका परिणाम बताना होता है। तो हम एक एक करके अपने प्रश्नों को देख लेते हैं। तो पहला है हमारा क, पढ़ने में मन लगाओ तभी परीक्षा में उत्तीर्ण हो सकोगे। पढ़ने में मन लगाओ तभी परीक्षा में उत्तीर्ण हो सकोगे। इसके जगह तभी की जगह हम वरना लगाएंगे। पढ़ने में मन लगाओ वरना परीक्षा में उत्तीर्ण उत्तीर्ण नहीं हो सकोगे। तो एक बार इसको दोहरा लेते हैं बच्चों। पढ़ने में मन लगाओ तभी परीक्षा में उत्तीर्ण हो सकोगे। इसको हम लिखेंगे, पढ़ने में मन लगाओ वरना परीक्षा में उत्तीर्ण नहीं हो सकोगे। ख है, बिना डरे आगे बढ़ते जाओ तभी मंजिल तक पहुंच सकते हो। इसको लिखेंगे तभी के स्थान पर वरना का प्रयोग करके। बिना डरे आगे बढ़ते जाओ वरना मंजिल तक पहुंच नहीं सकते हो। ग, मेरी बात मानो तभी यह काम कर पाओगे। मेरी बात मानो वरना यह काम कर नहीं पाओगे। घ है, जल्दी जल्दी चलो तभी गाड़ी पकड़ पाओगे। जल्दी जल्दी चलो वरना गाड़ी पकड़ नहीं पाओगे। तो बच्चों, आज के लिए इतना ही, शेष हम कल करेंगे। अब बस हमें एक करना है, इस पाठ के एक्टिविटी वाले प्रश्न है, अब करने की बारी। तो आज के लिए इतना ही।